Hello everyone, welcome in my kitchen. So आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी k momos. तो इसका मेन इंग्रेडिएंट गोभी है, जिससे एक बड़ा फूल मैंने गोभी का लिया, बड़े बड़े फूल निकाल कर और उसे अच्छे से साफ़ करके और फिर मैं उसे गर्म पानी में डाल दिया मैंने, ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। साथ ही मैंने आधा चम्मच नमक भी डाला, ताकि अगर इसमें कुछ कीड़े वगैरह हो तो मर जाए। तो इसके बाद मैं ठंडे पानी से धुलूँगी और इसके बाद जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं प्याज, शिमला मिर्च और लहसुन, अदरक, हरे मिर्च, जिनका मैं पेस्ट बनाऊँगी। तो प्याज और शिमला मिर्च कटा हुआ देख रहे हैं आप। आ, मैंने कढ़ाई में तेल ले लिया, सरसों का तेल डाला मैंने। ठंड में मैं जो भी नमकीन चीज़ें बनाती हूँ, चटपटी चीज़ें, तो मैं सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ। तो मैंने चार चम्मच सरसों का तेल लिया है, इसमें दो प्याज महीन महीन काट कर मैं फ्राई कर रही हूँ और देखिए ये सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें मैं डालूँगी अदरक, लहसुन और हरे मिर्च का पेस्ट। तो ये भी पेस्ट का इसे क्रश कर लिया मैंने, तो इसको भी मैंने डाल दिया, इसे मिक्स कर रही हूँ। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ऐसी चीज़ों में। momos में तो लहसुन और अदरक का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, तो ये ज़रूर डालें, स्किप नहीं करें। और इसके बाद मैं शिमला मिर्च डाल रही हूँ, जिसे मैंने महीन क्रश कर दिया है। ये भी इसमें बहुत अच्छा लगता है, इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और ऐसे तो शिमला मिर्च के टुकड़े बहुत थोड़े बड़े हो जाते हैं, बट मैंने चॉपर में क्रश कर लिया तो ये महीन हो गए, थोड़े गीले हो गए, बट कोई नहीं, स्टफिंग के लिए ये बढ़िया होगा। तो इसके बाद मैंने पानी गर्म करने को रख दिया। तो जब तक इधर पानी गर्म होगा मैं आटा गूँथ लूँगी और सब्जियाँ भी पक जाएंगी। तो दो कटोरी मैदा लिया है मैंने आटे के लिए, जिसमें लेयर के लिए बाहरी, और इसमें दो चम्मच मैं देसी घी ले रही हूँ, गर्म करके डाल दिया। आधा चम्मच अजवाइन डाला, फिर मैंने इन्हें गूँथ लिया, थोड़ा सॉफ्ट गूँथा है। और देख रहे हैं छोटे बर्तन में करके मैं इसको फ्रिज में डाल रही हूँ। और इसके बाद सब्जियों में मैंने गोभी भी क्रश करके मिला दी और साथ ही डाला है सोया सॉस और पिज़्ज़ा सॉस, जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाए। और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाल दीजिए। और अभी मैंने आटे की छोटी छोटी पूड़ियाँ बना ली हैं, देख सकते हैं। और आटा आटा की लोइयाँ बनाने के लिए मैंने चाकू से कट कर लिया और फिर मैंने पूड़ियाँ बनाई और स्टफ़ भी कर लिया मैंने। तो momos रेडी हैं। आप जिस शेप में चाहें momos को बना सकते हैं और आप अपनी पसंद और अपनी सुविधा के अकॉर्डिंग, बट टेस्ट तो अच्छा होगा ही क्योंकि ये momos है। तो बच्चों को बहुत पसंद आता है। और बेटी से पूछा मैंने कि क्या ब्रेकफास्ट बनाऊँ, तो उसने बोला कि कोई ऐसा बनाए जिसमें ऑयल ना हो। तो मुझे यही समझ में आया कि जाड़े में सब्जियों के साथ और चटपटा नाश्ता momos ही रहेगा। तो मैं momos बना दिया मैंने और ये मैं सेट कर रही हूँ इन्हें कुकर में और जल्दी ये पक जाएंगे। फिर मैं दिखाती हूँ कैसे बने। ये सेकेंड राउंड momos बना रही हूँ मैं, फर्स्ट राउंड तो बन चुका है, इसे मैं फिर से लगा रही हूँ। और ऐसे तीन बार मैंने सेट किया तो मेरे सारे momos बन गए। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और बताइएगा अपने एक्सपीरियंस की कैसा लगा आपको momos मेरे अकॉर्डिंग बनाने पर।
इसके साथ मैंने लाल टमाटर और लाल मिर्ची की चटनी बनाई है, जो कि momos के साथ सबको बहुत टेस्टी लगता है। और थोड़ा सा शेजवान सॉस भी डाल दिया मैंने और ज़्यादा चटपटा करने के लिए। तो मेरे momos रेडी हो चुके हैं। बताइए कैसा लगा आप सबको और यमी momos खाने के लिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और देखिए चटनी के साथ कितने यम यमी लग रहे हैं मेरे momos. So keep watching my channel and take care. Bye bye.